Hello student, myself Rahul Mishra, team botany CLC Sikar. आज हम यहाँ डिस्कस करते हैं दंगल नाइन्थ का सॉल्यूशन, जिसमें आज हम BOTANY सब्जेक्ट के सॉल्यूशन की बात करेंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 151 से। तो देखिए, सहविलोपन संगठन सर्वाधिक अच्छे से निम्न में परिभाषित होता है, यानी कि co extinction can be best best explained in this association. तो जब आप एनसीईआरटी में बात करेंगे, क्लियर बता रखा है कि इसमें प्लांट पॉलिनेटर का जो रिलेशनशिप है वो एक टाइप से को एक्सटेंशन का एग्जाम्पल है। अगर यहाँ पर जो पॉलिनेटर स्पीसीज है अगर लॉस्ट होती है तो इस केस में जो प्लांट है वो भी लॉस्ट हो जाता है, यानी कि को एक्सटिंक्ट हो जाता है। तो आंसर क्या आ जाएगा, मॉथ एंड यक्का। इसमें प्लांट और पॉलिनेटर का रिलेशनशिप है जो को एक्सटिंक्शन का Best एग्जाम्पल है। तो यहां आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट 152, निम्न में सुमेलित कर सही विकल्प को, यानी कि इनको मैच कराकर करेक्ट आंसर को हमें चूज करना है। तो देखिए, ये जो मरकरी है ये किसके लिए आता है, जैव आवर्धन। आप एनसीईआरटी में देखेंगे जैव आवर्धन यानी कि बायोमैग्निफिकेशन के लिए दो यहाँ पर केमिकल्स को शो कर रखा है, पहला मरकरी और दूसरा डीडीटी। सीएफसी क्लोरोफ्लोरोकार्बन ये ओजोन के डिप्लीशन से रिलेटेड है, यानी कि इसकी वजह से ओजोन लेयर होती है वो डिप्लीट होना स्टार्ट होती है। यूवीबी ये कॉर्निया के शोथ यानी कि इन्फ्लामेशन ऑफ कॉर्निया से रिलेटेड है। नेक्स्ट आता है फर्टिलाइजर्स, ये फर्टिलाइजर की वजह से क्या होता है, सुपोषण यानी कि यूट्रोफिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। नेक्स्ट आता है एरोसोल्स, ये फेफड़ों के शोथ या लंग्स में इन्फ्लामेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। एरोसोल का मीन्स होता है एयर या एटमॉस्फेयर में आप कह सकते हो जो सस्पेंडेड लिक्विड ड्रॉपलेट्स हैं या फिर कोई अदर स्मॉल पार्टिकल्स जो प्रेजेंट हैं, जो क्या करेंगे, किसी टाइप के प्रॉब्लम को क्रिएट करेंगे लंग्स में, तो इनको हम क्या बोलेंगे, एरोसोल्स। तो इस हिसाब से आंसर क्या आ जाएगा, ए का फिफ्थ जो एक में ही दे रखा है, तो आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट 153, किसी झील के अंदर हरे शैवालीय प्रस्फुटन के झाग दर्शाते हैं, यानी कि अगर किसी लेक के अंदर एल्गल ब्लूम हो रहा है और उस टाइम पर स्कम या झाग बनता है फॉर्म टाइप का, तो इसको हम ये क्या इंडिकेट करता है, तो ध्यान रखना ये इंडिकेट करता है कि उस लेक के अंदर कल्चरल यूट्रोफिकेशन परफॉर्म हो रहा है, जो किसके किसके लिए आप कह सकते हो किसकी वजह से होता है, ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से। तो इसको हम बोलते हैं संवर्धन सुपोषण। आंसर आएगा थर्ड।
नेक्स्ट 154, जाति विविधता के संदर्भ में असत्य, यानी कि हमें जो स्पीसीज डाइवर्सिटी है उसके रिस्पेक्ट में इनकरेक्ट ऑप्शन को चूज करना है। तो देखिए भृंग 3 लाख स्पीसीज हैं, सही है। अधिपादप यानी कि ऑर्किड की 20,000 स्पीसीज प्रेजेंट होती हैं, बिल्कुल राइट है। अगर हम आंट की बात करें, चींटियों की, तो 50,000, ये रॉन्ग है, क्योंकि जब आप एनसीईआरटी में देखोगे, एनसीईआरटी ने क्लियर दे रखा है मोर देन 20,000, यानी कि 20,000 से थोड़ा सा ज़्यादा होती है, लेकिन इतनी भी ज़्यादा नहीं होती, तो इसका ये करेक्ट आंसर जाएगा, क्योंकि हमें असत्य चुनना था, जबकि मछलियों की इतनी ही स्पीसीज होती हैं, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। नेक्स्ट 155, निम्न में से कौन सा मुख्य जैविक कारक है जो किसी जैविक समुदाय की संरचना और संगठन को प्रभावित करता है? यानी कि हमें वो बायोटिक फैक्टर चूज करना है जो बायोलॉजिकल कम्युनिटी और ऑर्गेनाइजेशन, साथ ही साथ उसके स्ट्रक्चर को क्या करता है, रिस्पॉन्सिबल होता है। तो देखिए यहाँ पर ये एबायोटिक फैक्टर दे रखे हैं, यहाँ पर एबायोटिक फैक्टर, फोर्थ में एबायोटिक फैक्टर, तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर थर्ड, आंसर थर्ड। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा आर चयनित जातियों के लिए सही है, यानी कि आर सिलेक्टेड स्पीसीज के लिए इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है? तो ध्यान रखना आर सिलेक्टेड स्पीसीज ऐसी स्पीसीज होती हैं जिनका बायोटिक पोटेंशियल ज्यादा होता है, यानी कि इनमें रिप्रोडक्शन की कैपेसिटी ज्यादा होती है, और साथ ही साथ इनमें स्मॉल साइज के जो ऑर्गेनिज्म, या आप कह सकते हो स्मॉल साइज की प्रोजेनी बनती हैं, और वो भी लार्ज नंबर में। तो आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट 157, एक पोषण स्तर पर एक निश्चित समय में जीवित पदार्थों की मात्रा कहलाती है। तो ध्यान रखना किसी एक निश्चित समय पर जो लिविंग मटेरियल जो प्रेजेंट होता है ट्रॉफिक लेवल में, उसको हम क्या बोलते हैं, आंसर आएगा स्टैंडिंग क्रॉप, यानी कि खड़ी फसल, आंसर 4। नेक्स्ट 158, ए और बी के लिए सही नामांकन बताइए। यहाँ ये आपको एनसीईआरटी का एक डायग्राम शो कर रखा है जिसमें ये बी आपको पूछा है और ये ए। तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें, ये ए किसको शो कर रहा है, ये डेजर्ट को शो कर रखा है, जबकि बी किसको शो कर रखा है, टेम्परेट।
फॉरेस्ट आप कह सकते हो, उसको शो कर रखा है। तो देखिए यहाँ पर ए हो गया डेजर्ट यानी कि मरुस्थल और बी हो गया शीतोष्ण वन। आंसर आ जाएगा थर्ड, डेजर्ट और टेम्परेट फॉरेस्ट। नेक्स्ट 159, कौन सा कथन सही है? तरबूज में 80% से कम जल होता है, गलत है। अबाउट 90% से भी ज्यादा जल उसमें प्रेजेंट हो सकता है, ये कोई जरूरी नहीं इससे कम हो। एक परिपक्व मक्का पादप एक दिन में लगभग 30 लीटर, गलत है, 3 लीटर पानी अवशोषित करता है। एक सरसों पादप लगभग 5 घंटे में उसके भार के बराबर जल अवशोषित करता है, ये सही आंसर है। काष्ठीय भाग में जल अधिक होता है, गलत है। काष्ठीय भाग में जल मुलायम भागों की तुलना में कैसा होता है, कम होता है, जबकि ये यहां पर स्टेटमेंट उल्टा दे दिया तो ये रॉन्ग हो गया। तो आंसर क्या आ जाएगा इसका, थर्ड। 160, खनिज तत्व जो पादपों में सर्वाधिक मात्रा में आवश्यक है, यानी कि मिनरल एलिमेंट जो ग्रेटेस्ट अमाउंट में प्लांट को रिक्वायर्ड होता है वो कौन सा है? तो एनसीईआरटी ने क्लियर दे रखा है कि ग्रेटेस्ट अमाउंट में किसकी रिक्वायरमेंट होती है, नाइट्रोजन की। तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट 161, फलीदार पादपों में मूल ग्रंथियां निर्मित होती हैं। Root nodules of leguminous plant are form by, किसके द्वारा? तो देखिए इधर, केवल बाह्य त्वचा के विभाजन द्वारा, गलत है इसमें। केवल अंतःत्वचीय कोशिकाओं के विभाजन द्वारा, ये भी गलत है, यानी कि एपिडर्मल और एंडोडर्मिस सेल्स की वजह से नहीं होता। नेक्स्ट देखिए, संवहनी अधा के विभाजन द्वारा, ये गलत है क्योंकि यहाँ पर जो वस्कुलर कैम्बियम है उसके डिवीजन से यहाँ ले, कोई लेना देना नहीं है। तो आंसर क्या आ गया, वलकुट तथा परिरंभ कोशिकाओं के विभाजन द्वारा, division of cortical and pericycle cells. Answer आएगा 4। तो ध्यान रखना, जब यहाँ पर राइजोबियम रूट नोड्यूल्स फॉर्मेशन करने, करना चाहता है तो इन्फेक्शन थ्रेड बनता है। वो इन्फेक्शन थ्रेड कहाँ आ जाता है, ये जो वलकुट कोशिकाएं हैं यहाँ पर आकर बैक्टीरिया क्या करते हैं, बैक्टीरिया कुछ केमिकल सीक्रेट करते हैं जिससे कॉर्टेक्स की सेल्स और पेरिसाइकिल की सेल्स में डिवीजन स्टार्ट होता है और फाइनली रूट नोड्यूल्स का फॉर्मेशन होता है। तो आंसर आ जाएगा क्या, फोर्थ। नेक्स्ट 162, पादपों के पुष्पन पर न्यून ताप यानी कि बहुत कम तापमान का जो उपचार किया जाता है उसके प्रभाव को हम क्या कहते हैं? तो सीधी सी बात क्या आएगा, वसंतीकरण। तो ध्यान रखना, effect of low temperature treatment on flowering is known as vernalisation.
नेक्स्ट 163, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया दूध में वृद्धि करते हैं और उसे दही में परिवर्तित करते हैं। इसकी पोषण संबंधी गुणवत्ता को निम्न मात्रा में बढ़ाने में सुधार होता है। क्लियर है, एनसीईआरटी में दे रखा है कि ये विटामिन बी ट्वेल्व को इंक्रीज कर देता है। तो ध्यान रखना lactic acid bacteria curd formation के टाइम पर विटामिन बी ट्वेल्व को इंक्रीज कर देता है। तो आंसर आ गया second. Next, Salvia allium Indigofera मूली चना, इन कितने पाद पुष्पों में पुंकेसर की लंबाई भिन्न होती है। तो ध्यान रखना यहाँ पर डायनामस कंडीशन की बात कर रखी है कि किन किन में डायनामस कंडीशन है। तो अगर हम देखें तो यहाँ साल्विया आ गया, ये ब्रेसिकेसी का मेंबर, यहाँ पर मूली आ जाता है और सलजम। तो यहाँ पर कितने आ गए, तीन। तो ये किसमें दे रखा है, फर्स्ट ऑप्शन। तो आंसर आ गया हमारा फर्स्ट, साल्विया, रेडिश और टर्निप, आंसर वन। नेक्स्ट 165, निम्न में से कौन सा एक गैर एल्बुमिनस बीज नहीं है? ध्यान रखना हमें ऐसे बीजों को सिलेक्ट करना है जो गैर एल्बुमिनस यानी कि एक्स एल्बुमिनस नहीं है। तो अगर हम यहां देखें पी एक्स एल्बुमिनस नहीं है, इसका मतलब हो गया वो कैसा होना चाहिए, एल्बुमिनस होना चाहिए। ये एक्स एल्बुमिनस है मटर, मूंगफली एक्स एल्बुमिनस है, सेम एक्स एल्बुमिनस है, जबकि अरंड यानी कि जो कास्टर सीड है वो एक्स एल्बुमिनस नहीं है, इसके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है। तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट, इस चित्र में ए और बी की पहचान कीजिए, यानी कि ए और बी आपको इस डायग्राम में पहचानने हैं। ये एनसीईआरटी का डायग्राम है। तो यहां आप देख रहे हो पोलन ट्यूब इंटर कर रही है किसके अंदर, एम, ये जो यहां पर एम्ब्रियो सैक प्रेजेंट होता है उस एम्ब्रियो सैक का जो यहां पर एग एपरेटस है उसमें से एक सिनर्जिड सेल के अंदर इंटर कर रही है। सिनर्जिड सेल कैसी हो रही है, डीजनरेटिंग है। और यहां पर ये जो शो कर रखे हैं आपको, ये, ये किसको शो कर रखा है, ध्यान रखना मेल गैमीट। किसको शो कर रखा है, मेल गैमीट। और आप यहां अगर देखें तो ये ए पार्ट ये क्या है, ये शो कर रखा है पोलर न्यूक्लियाई यानी कि ध्रुवीय केंद्रक। तो देखिए आंसर क्या आ गया, ए किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ध्रुवीय केंद्रक, और बी नर युग्मक, एक में ही दे रखा है, तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। ध्यान रखना आंसर क्या आ गया, सेकंड।
नेक्स्ट 167 कॉलम फर्स्ट और ये आप कॉलम दे रखे हैं, इन कॉलम को हमें मैच कराना है और करेक्ट आंसर को चूज करना है। तो देखिए यहाँ पर सूक्ष्म प्रवर्धन का उपयोग कर हम पादपों की बड़ी संख्या का उत्पादन करते हैं, यानी कि बहुत कम टाइम में अधिक से अधिक पादपों का निर्माण कर लेते हैं। विभज्योतक का उपयोग विषाणु मुक्त पादप प्राप्त करने में हम करते हैं, खासकर जो एपिकल मेरिस्टेम और एक्सिलरी मेरिस्टेम होता है उसका उपयोग। जैव पुष्टिकरण क्या होता है? जैव पुष्टिकरण एक प्रकार का पादप प्रजनन है जिसमें हम क्या करते हैं, फसलों में पोषण गुणवत्ता को सुधार करते हैं, खासकर माइक्रोन्यूट्रिएंट जैसे पोषक तत्वों को। कायिक संकरण में दो प्रोटोप्लास्ट के बीच में हम क्या कराते हैं, हाइब्रिडाइजेशन कराते हैं। तो इस हिसाब से अगर हम देखें आंसर क्या आ जाएगा, ए का सेकंड एक में ही दे रखा है तो आंसर आ गया वन। ठीक है, तो माइक्रो प्रोपागेशन किससे रिलेटेड है, production of large number of plants, meristem, virus free plants के फॉर्मेशन में, बायोफोर्टिफिकेशन, न्यूट्रिशनल क्वालिटी इंप्रूवमेंट में और सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन, प्रोटोप्लास्ट फ्यूजन। तो आंसर आ गया वन। नेक्स्ट 168, यहां भी हमें कॉलम मैच कराना है। तो देखिए एस्परजिलस नाइगर, ये क्या करता है, एस्परजिलस नाइगर रिलेटेड है सिट्रिक एसिड के प्रोडक्शन से, तो ये आ गया थर्ड का, ए आ गया थर्ड का। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, ये ब्यूटायरिक एसिड के प्रोडक्शन से है, ये आ गया बी। सैक्रोमाइसिस सेरेविसी किसके प्रोडक्शन से है, ये इथेनॉल के प्रोडक्शन से है, तो आंसर क्या आ जाएगा सी। और ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, ये साइक्लोस्पोरिन ए का प्रोडक्शन कराता है, तो इसका आ जाएगा डी। और मोनास्कस परप्यूरियस, ये स्टेटिन के प्रोडक्शन से रिलेटेड है, तो ये आ जाएगा ई। तो देखिए ए का क्या आ गया यहां पर, थर्ड, एक में ही दे रखा है, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। और बी का क्या आ गया, फोर्थ, फर्स्ट, फिफ्थ और लास्ट में second, answer third. Next cry first AC gene का प्रयोग किसके विरुद्ध बचाव हेतु किया जाता है, यानी कि क्राई फर्स्ट एसी जीन का यूज किसमें किया जाता है, क्लियर एनसीईआरटी बेस है, तो बायोटेक के एप्लीकेशन में ये दे रखा है कि इसका यूज करके हम जो कॉटन बॉलवर्म है, यानी कि कपास मुकुल कृमि, उसको उससे बचाने के लिए हम यूज करते हैं। यानी कि प्लांट को अगर हमें इस मुकुल कृमि से बचाना है तो हम किसका यूज कर सकते हैं, क्राई फर्स्ट एसी जीन को ट्रांसफर कर सकते हैं प्लांट के अंदर। तो आंसर आ गया थर्ड।
नीचे दिए गए ये P B R three two two का चित्र दे रखा है और इसमें आपसे पूछा है कि ये जो बाम एच फर्स्ट तथा साल फर्स्ट का प्रयोग प्लाज्मिड को कहाँ से काटने के लिए होता है। तो इन दोनों का यूज करके हम इस प्लाज्मिड को कहाँ कट कर सकते हैं। तो ध्यान रखना है, क्लियर एनसीईआरटी में बायोटेक के अंदर बता रखा है कि ये जो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है, यहाँ पर दो साइट होती हैं, एक होती है बाम एच वन की और एक साइट होती है यहाँ पर साल फर्स्ट की। तो आप कह सकते हो कहाँ से कट कर सकते हैं हम, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन में यहाँ हम प्लाज्मिड को कट कर सकते हैं इन दोनों का यूज करके। आंसर क्या आ जाएगा, फोर। नेक्स्ट, 1997 में पहली बार पारजीनी गाय रोजी गाय बनाई गई थी। रोजी के दूध में क्या प्रेजेंट था? तो ध्यान रखना जो फर्स्ट ट्रांसजेनिक काउ रोजी बनाई गई थी 1997 में, उसमें अल्फा लैक्टैल्बुमिन जो ह्यूमन प्रोटीन है उसके जीन ट्रांसफर किए गए थे, जिससे उस के मिल्क के अंदर जो प्रोटीन है उसका कितना अमाउंट प्रेजेंट था, 2.4 ग्राम प्रोटीन पर लीटर यहाँ पर उस प्रोटीन का अमाउंट प्रेजेंट था। तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट, परपोषी जीवाणु में डीएनए के खंड को प्रक्रिया द्वारा प्रवेशित किया जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं? तो ध्यान रखना जब भी हम जो फॉरेन डीएनए पीस को किसी होस्ट बैक्टीरियम के अंदर हम ट्रांसफर करते हैं तो ट्रांसफर की इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन या रूपांतरण। तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट 173, निम्न में से किस वाहक द्वारा विजातीय डीएनए के बड़े खंडों को स्थानांतरित किया जाता है? ठीक है, तो लार्ज साइज के, यानी कि इन चार में से सबसे ज्यादा लार्ज साइज का डीएनए किस वेक्टर के थ्रू ट्रांसफर कर सकते हैं? तो ध्यान रखना सबसे ज्यादा इनमें से हम अगर कर सकते हैं तो वो कौन सा है, ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम यानी कि वाई ए सी। तो आंसर आएगा फर्स्ट। नेक्स्ट 174, निम्न में से कौन से आनुवांशिक अभियांत्रिकी के साधन नहीं है? यानी कि हमें वो उस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है जो जेनेटिक इंजीनियरिंग का टूल नहीं है। तो ध्यान रखना क्लियर एनसीईआरटी ने दे रखा है, इसमें वेक्टर टूल है, फॉरेन डीएनए का भी हम यूज करते हैं, एंजाइम्स का भी यूज करते हैं, लेकिन जीएमओ का यूज नहीं करते। ठीक है, तो ये टूल्स में नहीं आता, इसीलिए आंसर क्या आ जाएगा हमारा 4, जीएमओ। ध्यान रखना ये जो जीएमओ है ये कब बनता है, आफ्टर जब हम आरडीटी का डेवलपमेंट करने के बाद जब होस्ट के अंदर जीन को ट्रांसफर कर देते हैं आरडीएनए को, तब बनता है जीएमओ। तो ये वहां पर यूज नहीं होता टूल्स के फॉर्म में।
नेक्स्ट 175, मानव जीनोम परियोजना का समन्वय था, यानी कि इस परियोजना में किसने कोऑर्डिनेटेड किया था, किसने इसको चालू किया था उस समय। तो आप कह सकते हो <clears throat> यहाँ पर जब कोऑर्डिनेशन की बात आती है तो इसमें आता है यूएस डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी, इसके अलावा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ भी था, लेकिन यहाँ पर देखिए नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के साथ क्या लगा दिया, इकोनॉमी, तो ये गलत हो गया, तो इसीलिए आंसर क्या आ जाएगा हमारा सेकंड। नेक्स्ट, वीएनटीआर अनुसंगी डीएनए के किस वर्ग से संबंधित है? तो अगर हम सैटेलाइट डीएनए की बात करें, दो टाइप का होता है सैटेलाइट डीएनए, मिनी और माइक्रो सैटेलाइट। तो यहाँ पर ये किससे रिलेटेड है? मिनी सैटेलाइट से रिलेटेड है जो वीएनटीआर। क्लियर एनसीईआरटी ने दे रखा है, तो आंसर क्या आ गया, सेकंड। नेक्स्ट, ई कोलाई के डीएनए की लंबाई और मनुष्य के डीएनए की लंबाई, यानी कि मनुष्य के डीएनए की अगर बात करें कितना दे रखा है, टू एन कंडीशन की बात कर रखी है, तो कितनी होगी, बस आपको ये लेंथ बतानी है ई कोलाई डीएनए और ह्यूमन सेल के डीएनए। तो ध्यान रखना क्लियर, अगर हम देखें एनसीईआरटी बेस्ड तो आंसर क्या आ गया, फर्स्ट 1.36 मिलीमीटर और 2.2 मीटर, तो आंसर आ गया 1। नेक्स्ट 178, आरएनए पॉलीमरेज फर्स्ट कभी भी अनुलेखित नहीं करता है। तो क्लियर एनसीईआरटी में अगर हम देखें आरएनए पॉलीमरेज जो फर्स्ट होता है ये किसको अनुलेखित करता है, ये आरआरएनए को अनुलेखित करता है। और आरआरएनए में भी कौन-कौन से आ जाएँगे, अट्ठाईस एस, five point eight S, अठारह एस। ये जो five S R R N A है इसका अनुलेखन आरएनए पॉलीमरेज नहीं करता, तो आंसर क्या आ गया, fourth, five S R R N A. ठीक है, इसका ट्रांसक्रिप्शन आरएनए पॉलीमरेज, अ, फर्स्ट नहीं करता, तो आंसर आ गया फोर्थ। नेक्स्ट, डीएनए अनुक्रम का चयन कीजिए जो प्रतिबंधन स्थल की तरह कार्य करता है, यानी कि हमें यहाँ पर उस ऑप्शन को सिलेक्ट करना है जो रेस्ट्रिक्शन साइट के फॉर्म में यहाँ पर यूज किया जा सकता है। तो आपको पता है रेस्ट्रिक्शन साइट पर कट करने के लिए जो एंजाइम जो सीक्वेंस सिलेक्ट करता है वो किस टाइप के होते हैं, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होते हैं। तो यहाँ अगर हम पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस की बात करें तो हम देख लेते हैं कौन-कौन से यहाँ जी, ये जो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस नहीं है, केवल सेकंड में पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस बता रखा है जी ए ए टी टी सी, और ये किसके लिए है, इको आर वन की साइट है। तो आंसर क्या आ जाएगा, सेकंड।
नेक्स्ट देखिए, यूक्रोमेटिन अनुलेखन लेखित रूप से कैसा होता है? सक्रिय होता है, तथा हेट्रोक्रोमेटिन अनुलेखित रूप से कैसा होता है? निष्क्रिय होता है। तो इसीलिए आंसर क्या आ जाएगा? ए सक्रिय और बी निष्क्रिय, आंसर सेकंड। ध्यान रखना ये जो यूक्रोमेटिन है ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव पार्ट होता है, जबकि हेट्रोक्रोमेटिन ट्रांसक्रिप्शनली कैसा होता है? इनएक्टिव पार्ट होता है। तो आंसर आ जाएगा सेकंड। नेक्स्ट, अनुलेखन का लैगिंग स्ट्रैंड न्यूक्लियोटाइड बहुलक का एक छोटा सा खंड बनाता है। तो आपको पता है जब डीएनए का रेप्लिकेशन हो रहा होता है तो उस टाइम पर एक स्ट्रैंड पर कंटिन्यूअस फॉर्म में डीएनए का सिंथेसिस होता है, जबकि दूसरे स्ट्रैंड पर डीएनए का सिंथेसिस कैसा होता है? फ्रेगमेंट के फॉर्म में होता है। तो इन फ्रेगमेंट को हम क्या बोलते हैं यहाँ पर? Okazaki fragment. तो आंसर क्या आ जाएगा? Second, Okazaki fragment. Next 182 निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा उनमें से सत्य कथन और असत्य कथन को बताते हुए सही विकल्प का चयन करना है। यानी कि इसमें आपको स्टेटमेंट दे रखे हैं तो इसमें ट्रू और फॉल्स हमें बताने हैं और करेक्ट ऑप्शन चूज करने हैं। तो पहला देखिए, पादप वृद्धि एक सतत प्रक्रिया है जो उसके संपूर्ण जीवन में होती है। बिल्कुल राइट है कि ये जो प्लांट ग्रोथ है वो कंटिन्यूअसली चलती रहती है और थ्रू आउट उसके लाइफ स्पेन चलती रहती है। क्यों? क्योंकि इसमें प्रेजेंट होते हैं मेरिस्टेमेटिक सेल्स। कोशिका चक्र की जीवन प्रावस्था में अधिकांश कोशिकांगों का द्विगुणन होता है। ये भी राइट स्टेटमेंट दे रखा है क्योंकि जीवन में ही अधिकांश कोशिकांगों का द्विगुणन हो जाता है। नेक्स्ट देखिए, ईस्ट कोशिका 24 घंटे में एक बार विभाजित होती है। गलत है, ये गलत दे रखा है क्योंकि ईस्ट सेल डेढ़ घंटे में या आप कह सकते हो 90 मिनट में विभाजन करती है। जीवन अवस्था कोशिका चक्र की एम और एस प्रावस्था के बीच आने वाली मध्यावस्था है, बिल्कुल राइट है। तो ध्यान रखना G one phase is interval between the M and S phase, बिल्कुल करेक्ट दे रखा है और ये ईस्ट वाला रॉन्ग है। तो आंसर क्या आ जाएगा? True true false true, answer आएगा थर्ड। नेक्स्ट, केंद्रक द्रव्य विभाजन की दी गई किस अवस्था में गुणसूत्र सबसे मोटा तथा छोटा दिखाई देता है? तो ध्यान रखना यहाँ पर कैरियोकाइनेसिस की कौन सी स्टेज में जो क्रोमोसोम होंगे वो थिकेस्ट एंड शॉर्टेस्ट दिखाई देते हैं। तो यहाँ अगर हम मेटाफेज की बात करें तो मेटाफेज में जो क्रोमेटिन का कंडेंसेशन होता है वो कंप्लीट हो जाता है, तो इस वजह से वहां पर क्रोमोसोम अधिक छोटे एवं मोटे यानी कि थिकेस्ट एंड शॉर्टेस्ट विजिबल होते हैं। आंसर आ जाएगा सेकंड, मेटाफेज।
नेक्स्ट, यहाँ अंतरावस्था या इंटरफेस से रिलेटेड हमें करेक्ट ऑप्शन को चूज करना है, जहाँ करेक्ट स्टेटमेंट दे रखा हो। तो देखिए, कोशिका चक्र की विरामावस्था भी कहा जाता है, बिल्कुल सही है। केंद्रक द्रव्य विभाजन की उपप्रावस्था है, ये गलत है, क्योंकि ये जो इंटरफेज है वो कैरियोकाइनेसिस की सब स्टेज नहीं है, जबकि ये रेस्टिंग फेज हम इसको बोल सकते हैं, बिल्कुल होता है। Cover approximately 50% duration of cell cycle, गलत है, 50% नहीं होता, ठीक है। तो ध्यान रखना मोर देन 95% टाइम इंटरफेज लेती है, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट दे दिया 50%। थर्ड देख, फोर्थ देखिए, is the phase of actual cell division, गलत है, क्योंकि एक्चुअल सेल डिवीजन जो होती है वो एम फेज को हम बोलते हैं, तो यहाँ आंसर क्या आ जाएगा हमारा 1। नेक्स्ट 185, कौन से कोशिकांग कोशिका के भीतर कोशिका है? ध्यान रखना, कौन से कोशिकांग कोशिका के भीतर कोशिका है। तो ये जो क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया हैं, ये दो सेल ऑर्गेनेल हैं जिनको सेल विथ इन सेल माना जाता है, क्योंकि ऐसा इनके अगर हम फॉर्मेशन की बात करें तो इनके फॉर्मेशन के लिए एक थ्योरी दी गई थी, सिम्बायोटिक थ्योरी। इसके अकॉर्डिंग ये माना गया कि ये जो हरित लवक माइटोकॉन्ड्रिया हैं ये एक टाइप के बैक्टीरिया थे जो यूकैरियोटिक सेल में इंटर कर गए और सिम्बायोटिक एसोसिएशन फॉर्म कर लिया और आज भी यूकैरियोटिक सेल के अंदर प्रेजेंट है। तो आप कह सकते हो यूकैरियोटिक सेल के अंदर ये दोनों एज अ प्रोकैरियोटिक सेल है, तो सेल विद इन सेल। तो आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड। चलिए ने-, नेक्स्ट डिस्कस करते हैं इस, ये पार्ट बी। तो सेक्शन बी में हम देखते हैं तो 86, 186 क्वेश्चन, झिल्ली रहित कोशिकीय संरचना जो पादप तथा जंतु कोशिकाओं दोनों में पाई जाती है। यानी कि यहाँ पर हमें वो स्ट्रक्चर देखना है जो प्लांट और एनिमल दोनों में ही कैसी हो, कॉमन स्ट्रक्चर हो। तो देखिए यहाँ पर केंद्रिका यानी कि न्यूक्लियोलस बिल्कुल क्लियर है, ये दोनों में ही प्रेजेंट होता है न्यूक्लियस के अंदर। राइबोसोम दोनों में ही प्रेजेंट है। और अगर हम सेंट्रियोल की बात करें तो सेंट्रियोल दोनों में नहीं है, ये प्लांट में एब्सेंट माना जाता है, जबकि एनिमल सेल में सेंट्रियोल्स प्रेजेंट होता है, तो ये नहीं होगा। तो आंसर क्या आ जाएगा, third, A and B. Next 187, सामान्यतः द्विबीजपत्री पादप के तने में द्वितीयक वृद्धि के दौरान जो कागजन है वो किसका उत्पादन करता है? तो ध्यान रखना सेकेंडरी ग्रोथ के टाइम पर जो डाइकॉट स्टेम में सेकेंडरी ग्रोथ है उसमें फेलोजन किसका प्रोडक्शन करता है। तो हम देखते हैं फेलोडर्म परिधि की ओर गलत है। देखिए अगर हम कागजन की बात करें यानी कि फेलोजन, तो ये जो फेलोजन है ये बाहर की तरफ जो सेल्स बनाता है वो किसमें कन्वर्ट होती हैं, कॉर्क या आप कह सकते हो फेलेम में।
जबकि अंदर की तरफ जो सेल्स बनती हैं वो सेल्स किसमें कन्वर्ट हो जाती हैं, सेकेंडरी कॉर्टेक्स, या इसी को हम बोलते हैं फेलोडर्म। तो देखिए फेलोडर्म परिधि की ओर गलत है, फेलोडर्म तो सेंटर या पिथ की तरफ बनता है, ये रॉन्ग हो गया। फेलेम परिधि की ओर बिल्कुल सही है, तथा फेलोडर्म केंद्र की ओर, तो आंसर क्या आएगा, सेकंड। ये जो फेलेम है वो कहाँ की तरफ बन रहा है, पेरीफेरी की तरफ, और फेलोडर्म कहाँ की तरफ बनता है, सेंटर की तरफ, तो आंसर आएगा सेकंड। नेक्स्ट 188, निम्न में से कौन सा ब्रायोफाइट के संदर्भ में सत्य है? Which of the following is correct regarding bryophytes. तो देखिए इनमें सत्य प्रकार की मूल तना तथा पत्ती पाई जाती है, ये गलत है। इनमें कभी भी सत्य प्रकार की जड़ तना पत्ती नहीं पाई जाती, इसीलिए इनकी बॉडी कैसी होती है, थैलोइड होती है। नेक्स्ट, मुख्य पादप का द्विगुणित युग्मकोद्भिद होता है, ये गलत है, क्योंकि युग मुख्य पादप का युग्मकोद्भिद है जो द्विगुणित नहीं बल्कि कैसा होता है, अगुणित। तो ध्यान रखना इनके पास ट्रू रूट स्टेम लीफ नहीं होती, इनमें मेन प्लांट बॉडी डिप्लॉयड नहीं होती बल्कि कैसी होती है, हैप्लॉइड। लैंगिक अंग बहुकोशिकीय होते हैं, बिल्कुल सही है, मल्टी सेलुलर सेक्स ऑर्गन इनमें पाए जाते हैं, तो आंसर आएगा थर्ड। फोर्थ भी देख लीजिए, प्रकृति में बीजाणुद्भिद मुक्त जीवी होता है, गलत। ये जो स्पोरोफाइट होता है ये फ्री लिविंग ना होकर जो गैमिटोफाइट है उस पर डिपेंड रहता है, तो आंसर आएगा थर्ड। नेक्स्ट 189, यहाँ कुछ स्टेटमेंट दे रखे हैं, उन स्टेटमेंट को सिलेक्ट देखना है कौन से सही है, सही कथनों को हमें देखना है। तो द्रव्यमान में बढ़ोतरी तथा व्यष्टियों की संख्या में बढ़ोतरी वृद्धि का दोहरा लक्षण है, बिल्कुल सही है, यानी कि increase in mass and increase in number ये ट्विन कैरेक्टर्स ऑफ ग्रोथ होते हैं। पृथक्कृत मुक्त कोशिका तंत्र में शरीर के बाहर उपापचयी क्रियाओं को देखा जा सकता है, बिल्कुल हम करा सकते हैं। जो सेल फ्री सिस्टम है आउटसाइड the cell, वहां हम मेटाबॉलिक रिएक्शन को डेमोन्स्ट्रेट करा सकते हैं, ये स्टेटमेंट राइट है। उद्दीपन की प्रतिक्रिया सजीवों का परिभाषित लक्षण है, बिल्कुल सही है, यानी कि response to stimuli is a defining characteristic of living organism, जिसे हम कॉन्शियसनेस भी बोल सकते हैं, तो आंसर आएगा इसका फोर्थ। ये तीनों ही स्टेटमेंट कैसे हैं, करेक्ट दे रखे हैं, आंसर आएगा फोर।
निम्न में से एक पादप वर्गीकी का उद्देश्य नहीं है, यानी कि जो प्लांट टैक्सोनॉमी है उस टैक्सोनॉमी का ऑब्जेक्टिव नहीं है। तो देखिए संसार के फ्लोरा का अध्ययन करना बिल्कुल सही है, यानी कि किसी क्षेत्र विशेष में जितने पादप होते हैं उनकी जो लिस्ट होती है उसको हम बोलते हैं फ्लोरा, तो बिल्कुल फ्लोरा की हम स्टडी कर सकते हैं। नामकरण तथा पहचान की प्रणाली प्रदान करना, ये बिल्कुल सही है। Provide a method for identification and nomenclature, संसार के सभी पादप समूह को लैटिन वैज्ञानिक नाम प्रदान करना, ये भी इसका एक ऑब्जेक्टिव होता है, यानी कि एक पर्टिकुलर लैटिन साइंटिफिक नेम। प्रत्येक जीव को एक उपयुक्त आवास प्रदान करना, ये गलत है। इसमें हम केवल टैक्सोनॉमी कर सकते हैं, क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, नोमेनक्लेचर कर सकते हैं, लेकिन हम इसमें आवास या उसको एक सूटेबल हैबिटाट को प्रोवाइड नहीं करते। तो आंसर क्या आ जाएगा? फोर्थ, ये इसका ऑब्जेक्टिव नहीं है। नेक्स्ट, जैविक शब्दावली में समान जीवों का एक समूह जो अंतः प्रजनन करके जनन क्षम संतति को उत्पन्न करता है उसको हम क्या बोलते हैं? तो ध्यान रखना, a group of similar organisms which are capable interbreeding and produce fertile offspring, इस ग्रुप को हम बोलते हैं एक स्पीसीज। तो आंसर आएगा फर्स्ट। ये जो concept, biological concept of species है, ये दी, दिया था अर्नेस्ट मायर ने, ठीक है, तो उसी पर बेस है। नेक्स्ट 192, जैविक उद्यान के महत्व के संदर्भ में निम्न कथनों को पढ़िए तथा एक असत्य कथन को चुनना है, यानी कि जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो हमें यहाँ चूज करना है। ये स्थानीय फ्लोरा के महत्वपूर्ण पादपों को उगाने में सहायता करते हैं तथा इनको, इनका रिकॉर्ड रखते हैं, बिल्कुल राइट है। ये जो यहाँ पर अगर हम कहें जो बॉटनिकल गार्डन्स होते हैं, उन बॉटनिकल गार्डन्स में हम लोकल जो स्पीसीज होती हैं उनको हम ग्रो कराते हैं या लोकल फ्लोरा को और उनका रिकॉर्ड रखते हैं, ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। ये शोध कार्यों के लिए जीवित पादप सामग्री उपलब्ध कराने में सहायता करते हैं, बिल्कुल सही है। यहाँ पर रिसर्च वर्क से रिलेटेड जो यहाँ पर लिविंग प्लांट है, क्योंकि बॉटनिकल गार्डन में लिविंग प्लांट्स को ही हम ग्रो कराते हैं, उनको अवेलेबल करा सकते हैं। ये दुर्लभ और लुप्त प्राय पौधों को उगाने और बनाए रखने में सहायक होते हैं, बिल्कुल राइट है। यहाँ पर जो ऐसे प्लांट जो एंडेंजर्ड है या बहुत रेयरली प्रेजेंट है, उनको जब हम ग्रो कराते हैं तो उनको हम क्या करते हैं, संरक्षित करते हैं। ये दुर्लभ पादप जंतुओं का संग्रहण है, गलत है। यहाँ पर हम प्लांट्स की तो हम बात कर सकते हैं क्योंकि बॉटनिकल गार्डन है, लेकिन इसमें जंतुओं का संग्रहण नहीं किया जाता, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर।
नेक्स्ट 193, निम्नलिखित में से कौन सी वर्गीय की श्रेणी एक या एक से अधिक गण से संबंधित है? ठीक है, तो ध्यान रखना यहाँ पर जब गण आपस में मिलते हैं तो कई सारे समान संबंधित जो गण होते हैं वो मिलकर क्या बनाते हैं, यहाँ पर एक क्लास का या वर्ग का निर्माण करते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा? 4। नेक्स्ट, निम्न कथनों को पढ़िए और सही कथन को चुनिए। तो देखिए राइट स्टेटमेंट हमें यहाँ करेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। क्या है? Phloem parenchyma is absent in most of monocot, यानी कि अधिकांश एक बीजपत्री पादपों में फ्लोएम पेरेन्काइमा एब्सेंट होता है, बिल्कुल सही है। जिम्नोस्पर्म में वाहिनिका और वाहिका का अभाव होता है, गलत है। वाहिका तो मान सकते हैं लेकिन वाहिनिका यानी कि जो ट्रैकिड्स है वो प्रेजेंट होती है, जबकि ये बोल रहा है कि लेक यानी कि एब्सेंट होती है, रॉन्ग स्टेटमेंट है। जिम्नोस्पर्म लेक कंपेनियन सेल, ये राइट है, यानी कि जिम्नोस्पर्म में सहचर कोशिकाएं नहीं होती। तो यहाँ पर राइट स्टेटमेंट कौन कौन से दे रखे हैं? फर्स्ट एंड थर्ड, तो आंसर आ गया हमारा थर्ड। नेक्स्ट, पादपों में थोड़ी सी या कोई द्वितीयक वृद्धि नहीं पाई जाती। तो अगर यहां हम देखें उन उस प्लांट को हमें सिलेक्ट करना है जिसमें लिटिल या नो सेकेंडरी ग्रोथ अकर्स होती है। तो यहाँ आपको पता है मोनोकॉट प्लांट्स में वस्कुलर कैम्बियम नहीं होता, जब कैम्बियम नहीं है तो ग्रोथ नहीं होती। तो इसमें ये जो ग्रास है या घास है ये मोनोकॉट का एग्जाम्पल आपको दे रखा है, तो आंसर क्या आ जाएगा? 1। निम्न में से कौन सा तने का रूपांतरण नहीं है? स्टेम का मॉडिफिकेशन नहीं है, किसमें? तो देखिए खीरे का प्रतान ये स्टेम का मॉडिफिकेशन है, ओपनसिया की चपटी संरचना ये भी है, निपेंथीस का घट ये नहीं है, ये किसका है? ये लीफ का मॉडिफिकेशन है, सिट्रस के कांटे स्टेम का मॉडिफिकेशन है। तो आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड। ठीक है, तो ध्यान रखना टेंड्रिल्स ऑफ कुकुम्बर स्टेम का मॉडिफिकेशन है, फ्लैटेंड स्ट्रक्चर ऑफ ओपनसिया ये स्टेम का मॉडिफिकेशन है, थॉर्न ऑफ सिट्रस स्टेम का मॉडिफिकेशन है, लेकिन पिचर ऑफ निपेंथीस ये स्टेम का मॉडिफिकेशन नहीं है। तो आंसर क्या आ जाएगा हमारा? थर्ड। नेक्स्ट, नीचे दी गई सूची में कितने पौधों में सीमांत बीजांडन्यास अवस्था पाई जाती है? तो देखिए यानी कि मार्जिनल प्लेसेंटेशन किस किस में है। तो यहां अगर मार्जिनल प्लेसेंटेशन की बात करें तो ये फैबेसी फैमिली के मेंबर्स में होता है। तो यहां हम देखते हैं एक तो चना आ जाएगा, अरहर आ जाएगा, सनई आ जाएगा, सनहेम्प, मूंग आ जाएगा, मटर आ जाएगा और ल्यूपिन। ठीक है, तो ध्यान रखना ग्राम, अरहर, सनहेम्प, मूंग, पी और ल्यूपिन कितने हो गए? 6। तो आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड।
नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा ज्विटर आयन है? तो यहाँ एनसीईआरटी में क्लियर शो कर रखा है ज्विटर आयन यानी कि ऐसे आयन जिसमें पॉजिटिव और निगेटिव दोनों चार्ज एक ही मॉलिक्यूल पर प्रेजेंट हो। तो देखिए यहाँ पर किसमें है, ये कंडीशन सेकंड में आपको दिखाई दे रही है, तो आंसर आ जाएगा सेकंड, जो हमने एमिनो एसिड में पढ़ रखा है। 199, अब देखिए ये जो 199 है एंजाइम से रिलेटेड है, यहाँ आपको एक रिएक्शन शो कर रखी है, एनसीईआरटी में दे रखी है। ये अभिक्रिया किस टाइप के एंजाइम के द्वारा क्या होती है, कैटलाइज्ड होती है। तो यहाँ एंजाइम कौन सा लगेगा, लाइएज। ध्यान रखना, क्लियर एनसीईआरटी ने बता रखा है कि ये जो लाइएज एंजाइम होते हैं ये कार्बन पर, दो अलग-अलग कार्बन पर प्रेजेंट ग्रुपों को विदाउट हाइड्रोलिसिस क्या कराएँगे, यहाँ से रिमूव करेंगे, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड क्रिएट कर देंगे और जो ग्रुप यहाँ से हटे थे दो कार्बन से उनको ज्वाइंट कर देंगे। तो देखिए ये अटैच हो गए, तो ये आंसर क्या आ जाएगा, लाइएजेस। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा सहकारक प्रोटियोलिटिक एंजाइम कार्बोक्सीपेप्टाइडेज की क्रियाशीलता के लिए आवश्यक है? तो क्लियर एनसीईआरटी ने बता रखा है, आंसर क्या आ जाएगा, 1, यानी कि जिंक। तो ये यहाँ BOTANY सब्जेक्ट का डिस्कशन हमने देखा। I hope आप लोगों ने बहुत अच्छा किया होगा। Thank you.